हेलो साथियों, मैं हूं गौतम कुमार और आप देख रहे हैं Pratibha Foundation में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। कैसे हैं साथियों? मैं आपको फिर अब आज आपके सामने हूं और ये शिक्षक भर्ती परीक्षा है, उस परीक्षा के दृष्टिकोण के हिसाब से मैं आपके लिए न्यू डेली के डेली वीडियो लेकर आता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि दो परिमेय संख्याओं के बीच आपको परिमेय संख्या कैसे निकालते हैं, वो भी शॉर्ट तरीका से, ठीक है। देखिए साथियों, मैं आपको कहना चाहता हूं, मान लेते हैं कि ये आपको परिमेय संख्या है, ठीक है, ये आपका परिमेय, परिमेय संख्या है, ये आपका परिमेय संख्या है, ठीक है, पहली परिमेय संख्या है और ये आपका दूसरी परिमेय संख्या है, ठीक है, ये आपका दूसरी परिमेय संख्या है। अब इन दोनों के बीच आपको परिमेय संख्या निकालना होगा तो आप कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो बहुत आसान तरीका है। तो सबसे पहले हम लोग ये बात जान लेते हैं, दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत परिमेय संख्या होते हैं। उसी तरह जिस तरह दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत अपरिमेय संख्या होते हैं। यहाँ ध्यान दीजिएगा साथियों, इसके बीच अनंत, एकदम अनंत जो है इन्फिनिटिव, अनंत जो है आपको परिमेय संख्या होंगे, अनंत परिमेय संख्या होंगे और अनंत अपरिमेय संख्या होंगे, दोनों दोनों होता है आपको अनंत होता है, इसकी कोई सीमा नहीं होती। लेकिन आप कैसे निकालिएगा, बहुत मेथड तो कई मेथड है निकालने का, लेकिन मैं आपको सबसे शॉर्टकट जो मेथड होगा वही आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो याद रखेंगे कि दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत प-, परिमेय संख्या होते हैं और दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत अपरिमेय संख्या भी होते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल के तौर पे हम लेते हैं, जैसे कि आप मान लेते हैं कि एग्जाम्पल लेते हैं कि दो है और ये पाँच है, तो इसके बीच हमको परिमेय संख्या ज्ञात करना होगा, तो कैसे निकालेंगे, ठीक है। एक बहुत ही शॉर्टकट तरीका है, आपको देखिए ए प्लस आपको एन बी लिखेंगे और बाई में एन प्लस वन लिखेंगे, ठीक है। और ये बिल्कुल फार्मूला सटीक फार्मूला है, और एन बराबर हम वन थ्री और डॉट डॉट लिखते चले जाएंगे, ठीक है, डॉट डॉट लिखते चले जाएंगे। यानी एक का मतलब है कि पहली परिमेय संख्या हो जाएगी, दो का मतलब है कि दूसरी परिमेय संख्या निकालना हो, तीन का मतलब है तीसरी परिमेय संख्या निकालना हो, ठीक है। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं। तो हम लोग क्या मानेंगे साथियों, ए मानेंगे, और इसको क्या मानेंगे, बी मानेंगे, ठीक है, क्योंकि छोटा वाला संख्या होगा ए और बड़ी वाली संख्या हो जाएगा बी। तो हमको क्या करना है, देखिए पहली निकालना होगा तो टू प्लस पहली है ना तो एक से गुना कर देंगे और यहाँ फाइव लिखेंगे, उसके बाद हम लोग वन प्लस वन लिख देंगे, ठीक है। तो आप देखेंगे साथियों, दो आई पाँच पाँच या दो कितना हो गया? सात, और सात बटा दो हो गया, ठीक है। एक छोटा सा एग्जाम्पल हो गया आपको, ये पहली परिमेय संख्या हो गया। अब हम लोग दूसरी निकालेंगे, ठीक है। दूसरी कैसे निकलेगा? दूसरी निकालने के लिए यहाँ टू रखेंगे, तो यहाँ रखेंगे टू प्लस और टू इंटू फाइव, और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे टू प्लस वन लिखेंगे। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, तो पाँच दूना दस और दो बारह, और बारह बटा कितना हो जाएगा साथियों? तीन, और ये तीन चौका चार, यानी चार आंसर हो जाएगा इसका। तो ये आपको दूसरी परिमेय संख्या निकल गया। अगर आपको तीसरा निकालना होगा तो आप क्या कीजिएगा, ऐसे निकालिए। देखिए तीसरा निकालना होगा तो फिर करेंगे टू प्लस यानी थ्री इन फाइव, अब बाई में लिखेंगे थ्री प्लस वन, यानी कि पाँच तिहाई पंद्रह आदू सत्रह, और सत्रह बटा कितना हो जाएगा? चार। तो इस तरह से आपको जितना भी मर्जी हो उतना आप निकाल सकते हैं, ठीक है। अब हम आपको बताएंगे कि नेक्स्ट फ्रैक्शन वाले को कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। फ्रैक्शन वाले के लिए आइए शुरू करते हैं। मान लेते हैं कि हमारे पास एक बटा दो है, ठीक है, और यहाँ पर हम लोग आपको एक बटा दो और तीन बटा दो के बीच हमको निकालना है, ठीक है। तो निकालना है तो वैसे ही वही काम करेंगे, जैसे इसको हम ए लेंगे और इसको क्या लेंगे, बी लेंगे, ठीक है। और फिर जो है वही फार्मूला हम यूज करेंगे, ए प्लस एन बी और बाई में एन प्लस वन करेंगे, ठीक है। तो आपको ये हो जाएगा एक बटा दो प्लस हम वन इन आपको थ्री बाई टू करेंगे, और बाई में क्या करेंगे एन प्लस वन, तो पहले निकालना है तो वन प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। एकदम आसान शब्दों में समझिए, एकदम कोई भी हड़बड़ी नहीं है। और धीरे धीरे आपको हर तो भी आपको वीडियो डाल रहा हूँ मैं, आप उसको देखिए। चंदे आपको एग्जाम तक, जो अगस्त में एग्जाम होने वाला है, हर हाल में आपको क्लियर हो जाएगा। और वैसे भी आपको मैथ सीखना है तो आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए, और जुड़ने के बाद आप देखेंगे कि मैं बिल्कुल आसान भाषा में बिल्कुल फिर से सब चीज़ को आप धीरे धीरे समझा दूंगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको हो जाएगा वन बाई टू हो जाएगा, ये आपका थ्री बाई टू हो जाएगा, और बाई में कितना हो जाएगा साथियों, हो जाएगा, ठीक है। अब आपको बात करिएगा तो आपको एक बटा दो, ठीक है, यहाँ तीन बटा दो, तो आपका एलसीएम हो जाएगा, यानी कि चार बटा दो हो जाएगा, ठीक है। और बाई में ये टू है, तो ये टू चला जाएगा, यहाँ मल्टीपल हो जाएगा, चार बाई टू इंटू, आप देखेंगे ये कट जाएगा तो क्या होगा साथियों, एक।
तो आपको पहली परिमेय संख्या एक हो गया। अब दूसरा निकालना होगा तो क्या कीजिएगा? One by two plus into three by two, ठीक है? अब बाई में क्या करेंगे? टू प्लस वन करेंगे, ठीक है? और अब यहाँ क्या करेंगे हम लोग? वन बाई टू लिखेंगे और यहाँ टू से टू काट सकते हैं हम लोग, ठीक है? तो तीन दूना छः और एक सात, यानी कि हम तीन लिखेंगे और बाई में क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा। तो आप तीन दूना छः कर सकते हैं और एक सात, यानी कि सात बटा दो हो गया और बाई में तीन हो गया। अब तीन को क्या कीजिएगा? यहाँ ले जाइए, सात बटा तीन दूना छः, तो आपको दूसरी परिमेय संख्या निकल गया, ठीक है। अब आपको तीसरा निकालना होगा तो एग्जाम्पल देख लीजिए, वन बाई टू और प्लस थ्री लिखेंगे और थ्री बाई टू और बाई में क्या लिखेंगे? प्लस वन लिखेंगे, ठीक है। तो यह हो जाएगा आपको वन बाई टू, ठीक है, और यहाँ प्लस हो जाएगा नाइन बाई टू और बाई में कितना हो जाएगा? फोर। अब यहाँ देखेंगे तो इसका एलसीएम सेम सेम हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है, सेम सेम होगा। और यहाँ क्या करेंगे हम लोग साथियों, देखिए यहाँ पर हो जाएगा वन प्लस नाइन, अब बाई में कितना हो जाएगा? फोर, यानी कि दस बटा दो आई चार दूना आठ हो जाएगा। काट दीजिएगा फाइव और फोर, यानी कि फाइव बाई फोर आंसर हो जाएगा, ठीक है, फाइव बाई फोर। अब आपको क्या कहते हैं, ये लगा कि मैं <laughs> फिसल गया नीचे, ठीक है। देखिए अब देखिए कि इस तरह से आप निकाल सकते हैं। अब सोचिए कि एग्जाम में हमको क्या इतना करना पड़ेगा कि नहीं, बिल्कुल नहीं। आपको सिर्फ और सिर्फ इतना ध्यान देना तो ऑप्शन से चेक कीजिए। ऑप्शन से कैसे चेक कीजिएगा, तो आप ऑप्शन दिया हुआ ना, सिर्फ देखिए वन बाई टू और थ्री बाई टू के बीच में है या नहीं। जो ऑप्शन आपको वन बाई टू और थ्री बाई टू के बीच में अगर आ रहा है तो वो आपका आंसर हो जाएगा। जैसे आप देखिए यहाँ पर यह जो वन है, यह जो आप वन जो देख रहे हैं, ये जो वन देख रहे हैं आप, निसंदेह वन बाई टू और थ्री बाई टू के बीच में, वन बाई टू का मतलब जीरो पॉइंट फाइव है और यहाँ थ्री बाई टू का मतलब क्या हो गया, वन पॉइंट फाइव है। तो आप देख पा रहे हैं कि वन जो है के बीच में है। इसी प्रकार से सेवन बाई सिक्स है, अगर सेवन बाई सिक्स को अगर डिवाइड कीजिएगा, यहाँ पर देखिए सेवन बाई सिक्स, तो यहाँ एक हो जाएगा, यहाँ एक दशमलव दीजिएगा तो जीरो हो जाएगा, यानी एक बार में आ जाएगा, तो यहाँ पर चार आ जाएगा, तो यानी वन पॉइंट वन आ रहा है। तो वन पॉइंट जब वन आ रहा है आपको तो क्या हो रहा है, एक रुपया दस पैसा यानी पंद्रह पैसा कुछ बच भी रहा है। तो आप देख सकते हैं कि पचास पैसा से लेके एक रुपया दस पैसा डेढ़ रुपया के, यानी वो एक रुपया पचास पैसा के बीच में आ रहा है। और इसी प्रकार से आपका पाँच बटा चार है, तो पाँच बटा आपको चार को देखिएगा, देखिए पाँच बटा चार है, फाइव में आपको फोर से डिवाइड कीजिएगा।
एक बार में लग जाएगा, यहाँ एक का दशमलव दीजिएगा, चार दूना आठ, यानी कि लगभग एक रुपया बीस पैसा के आसपास आ रहा है, वन पॉइंट टू, ठीक है। अब इतना जब आ रहा है तो आप लोग देख रहे हैं ठीक है, एक रुपया पचास पैसा के बीच में है, तो बीच में है तो एक ही बात है कि आप ऑप्शन चेक करेंगे इसके बीच का कौन ऑप्शन है, तो ऑटोमेटिक निकल जाएगा, ठीक है। तो यह वीडियो कैसा लगता है साथियों आपको ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और किस तरह से मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा है या कहीं कोई कमी लगता है तो बताइए, किस तरह से बताएं आपको जो अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तो आप मस्त रहिए, तैयारी करते रहिए और जितना हो सके पढ़ाई कीजिए, दिन रात एक कर दीजिए, ठीक है। लास्ट चांस है आपका बीपीएससी एग्जाम का, फर्स्ट बार एग्जाम निकाला है और बहुत बड़ी सीटों की संख्या है, आपको लगभग एक लाख सत्तर हज़ार जो सीट है आपको एक सीट जो है बिल्कुल पक्का कर लेना है, जिसमें आपको प्राइमरी सेक्शन के लिए केवल अस्सी हज़ार का सीट। सोचिए कितना बड़ा आपको वैकेंसी है, वैकेंसी को आप अपने सब पाकर इस सपने को पूरा कीजिए और आप देखेंगे कि मेरे चैनल द्वारा हर सब्जेक्ट का आपको वीडियो मिलेंगे और निसंदेह आपको पूरी तैयारी करा दी जाएगी अंतिम अंतिम सांस तक, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर जाइए मगर भुलाइएगा नहीं, ठीक है। Bye bye.